नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। देश में Bulldozer राज चल रहा है, Bulldozer तंत्र है, Bulldozer ही न्याय है, Bulldozer ही कोर्ट है, कचहरी है, सब कुछ, सारी सत्ता जाकर टिक गई है Bulldozer पर। अब हम और आप सोचते रहेंगे कि क्या जरूरत है अदालतों की, क्या जरूरत है देश में कॉन्स्टिट्यूशन की, क्या देश में कॉन्स्टिट्यूशन का राज है कि नहीं? यह भी इस समय का सबसे बड़ा सवाल है जो हमारे लोकतंत्र को खाने के लिए Bulldozer खड़ा हुआ है और उसके आगे जिस तरह से सारे लोग नतमस्तक हैं, विपक्ष कुछ भी नहीं बोल रहा, यह बता रहा है कि हमारा लोकतंत्र किस खतरनाक मुहाने पे खड़ा है। तो एक तरफ तो Bulldozer का राज है और दूसरी तरफ देश की तमाम एजेंसियों ने विपक्षी नेताओं को घेर रखा है, उन्हें वे बाहर ही नहीं निकलने दे रही। अब मामला चाहे कांग्रेस नेता Rahul gandhi का हो, जिन्हें हमने देखा कि किस तरह से ED ने पूछताछ के लिए बुलाया, घेर के रखा हुआ है, चाहे सत्येंद्र जैन का हो या अनगिनत नेता, सबके जाहिर अजाहिर निशाने पर विपक्ष के नेता हैं, ताकि सत्ता के खिलाफ जो भी आवाजें हों उनको निपटाया जा सके। और आज की तारीख का न्यू नॉर्मल, भारत का न्यू नॉर्मल यही है। आइए चलते हैं इलाहाबाद की तरफ। Uttar pradesh का इलाहाबाद एक टेस्ट केस है हमारे सामने, जहां पर दिन दहाड़े सबके सामने Bulldozer से सिर्फ जावेद या आफरीन या फातिमा का घर नहीं ढाया गया, दरअसल लोकतंत्र की बुनियाद पर हमला किया गया। दरअसल संविधान को ढहाने के लिए Bulldozer कितना क्रूर हो सकता है, यह पूरी दुनिया को दिखाया गया। यहाँ पर जो पूरा का पूरा मामला बना है, पूरा जिस तरह से वितान रचा गया, जिस तरह से सबके सामने जब Bulldozer चल रहा था, जावेद, आफरीन और फातिमा का घर टूट रहा था, तब यह दृश्य जितना भयानक था, उससे ज्यादा भयानक दृश्य था चीयर लीडर के तौर पर खड़े मीडिया का। कहीं से भी कोई अपराधी साबित नहीं हुआ, लेकिन आप देखिए कि पूरा का पूरा जो कॉरपोरेट मीडिया वहां मौजूद था, टीवी चैनल जो मौजूद थे, वह कितने शर्मनाक ढंग से घर के टूटे हुए सामान को उठा उठाकर उसे सबूत के तौर पर दर्शकों तक पहुंचा रहे थे। इससे ज्यादा निर्लज्ज दौर भारतीय मीडिया और भारतीय लोकतंत्र के लिए आया हो, मुझे याद नहीं पड़ता। और निश्चित तौर पर आगे क्या होगा, कोर्ट में कैसे कार्रवाई होगी, यह सब सेकेंडरी बातें हैं। जो मूल मकसद था इस bulldozer का, जो इलाहाबाद में चला, कानपुर में चला, सहारनपुर में चला, पूरे Uttar pradesh में जो चल रहा है, उसने एक बात साबित कर दी कि इस देश में मुसलमानों को क्या सबक सिखाना चाहती है मोदी सरकार, योगी सरकार या शिवराज चौहान की सरकार। देश में संविधान है, देश में धाराएं हैं, कानून है, लेकिन इन तमाम कानूनों को धता बताकर हम देख रहे हैं कि लंबे समय से bulldozer ही सबसे बड़ा कानून, इंस्टेंट जस्टिस, चुटकियों में आप तय कर लेते हैं। और यह bulldozer, बहुत ध्यान दीजिए, nupur sharma पे नहीं चलता। वही nupur sharma या वही नवीन कुमार जिंदल जिनकी वजह से भारत अंतर्राष्ट्रीय मंच पर शर्मसार हुआ था, जिन्हें भाजपा को बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, जिन्होंने सरेआम ऐसी बात कही जिसको भाजपा और मोदी सरकार पचा नहीं पाई, लेकिन bulldozer वहां नहीं पहुंचता। आपको दो तस्वीरें दिखाई देती हैं कि एक व्यक्ति जो भाजपा से जुड़ा हुआ है, जो आपत्तिजनक बातें कहता है, उसे आप पुलिस प्रोटेक्शन देते हैं। वहीं दूसरी तरफ वो मुसलमान जो इस आपत्तिजनक बयान के खिलाफ उतरते हैं, हमने देखा रांची से लेके हर जगह उनके ऊपर पुलिस लाठियां बरसाती है, गोलियां चलाती है, मकान ढहाती है। ये जो दो तरह का न्याय भारत में नया नॉर्मल बन गया है, यह सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, यह bulldozer सिर्फ मुसलमानों तक नहीं पहुंचेगा। निश्चित तौर पर यह हर भारतीय नागरिक के लिए एक खतरा है। और इसी ओर इशारा किया इलाहाबाद के पूर्व मुख्य न्यायाधीश गोविंद माथुर ने। आप देखिए उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा bulldozer की यह कार्रवाई पूरी तरह से गैर कानूनी है, टोटली इलीगल। वह यह भी कहते हैं कि अगर आप पल भर के लिए यह भी मान लें कि जो निर्माण कार्य हुआ था वह गैर कानूनी था, तो भारत में करोड़ों लोग इस तरह से रहते हैं। ऐसे में यह किसी भी तरह से वैधानिक नहीं हो सकता कि आप रविवार को किसी का घर गिरा दें जबकि उसके निवासी हिरासत में हों।
यह कोई तकनीकी मुद्दा नहीं है, लेकिन यह मुद्दा है कानून और कानून के शासन का, matter of rule of law. Justice Govind Mathur की यह टिप्पणी इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बताती है कि जब कोई जज संवेदनशील होता है, उसे संविधान की चिंता होती है, तो वह किस तरह से संविधान को बचाने के लिए दिन नहीं देखता, रविवार, सोमवार, मंगलवार नहीं देखता, क्योंकि जस्टिस माथुर ने 8 मार्च 2020 को रविवार का दिन था, लेकिन फिर भी लखनऊ प्रशासन पर लगाम लगाई थी। उन्होंने खुद संज्ञान लिया था और उन्होंने कहा था कि जिस तरह से नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो प्रदर्शन में शामिल लोग हैं, उनके बारे में पोस्टर लगाए जा रहे हैं, उन्हें बदनाम करने की कोशिश हो रही है, वह गैर कानूनी है। सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि यह निजता के कानून का, निजता के अधिकार का उल्लंघन है। अब यह जस्टिस माथुर रिटायर हो चुके हैं, लिहाजा हमें दिखाई दिया कि कल भी रविवार था। इलाहाबाद में उच्च न्यायालय बैठता है, देश की राजधानी में सुप्रीम कोर्ट बैठता है, लेकिन सब चुप रहे और सबकी मौजूदगी में सबके सामने गैर कानूनी काम होता रहा और कहीं से भी कोई आवाज नहीं उठी। यहाँ यह याद दिलाना जरूरी है कि अप्रैल 21 को जहांगीरपुरी में जब इसी तरह से Bulldozer चल रहा था, तब कम से कम सुप्रीम कोर्ट जागा था, हस्तक्षेप किया था। लेकिन मध्य प्रदेश, जहां पर Bulldozer मामा के रूप में अपने को स्थापित करने के लिए लगे हुए हैं शिवराज सिंह चौहान, वहां पर Bulldozer रोकने के लिए उच्च न्यायालय कहीं से भी कोई हस्तक्षेप करने को तैयार नहीं होता। अब यह जो बड़ी विडंबना है, इस विडंबना में किस तरह से हम तमाम चीजों को देख सकते हैं, किससे मदद की गुहार लगा सकते हैं, कहां पर दरवाजा खटखटाया जा सकता है, यह सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न है। यहां पर मैं आपके साथ चलूंगी इलाहाबाद में बात करने के के राय से, जो वकील हैं, जिन्होंने इस पूरे मामले में एक बिल्कुल दूसरे ढंग से हस्तक्षेप करने की कोशिश की, जिन्होंने यह बताया देश और दुनिया को कि जिस मकान को जावेद का मकान कहकर ढहाया गया, दरअसल यह मकान जावेद के नाम पर है ही नहीं, यह उनकी पत्नी फातिमा के नाम पर है। और मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत अगर बीवी को उनके पिता गिफ्ट करते हैं, उसमें उनके पति का दखल नहीं होता। दर्शकों, हम सीधे चलते हैं इलाहाबाद। इलाहाबाद में कमल कृष्ण राय जी हमारे साथ जुड़ गए हैं और अब हम उनसे पूछने जा रहे हैं, क्योंकि वह बहुत एक अहम भूमिका निभा रहे हैं। वहां पर जो घर गिराया गया है जिन लोगों का घर गिराया गया है उनकी तरफ से अदालती कानूनी लड़ाई वो लड़ रहे हैं। NewsClick में बहुत बहुत स्वागत है कमल कृष्ण जी आपका। ये बताएं कि आज क्या हुआ और किस तरह से ये जो पूरा मामला है, ये आपको लगता है इसमें इंसाफ क्या मिल पाएगा या जो bulldozer राज चल रहा है वही आगे बढ़ता रहेगा?
Bulldozer राज को रोकने के लिए कानून की लड़ाई के किसी भी मंजिल तक हम लोग इस लड़ाई को ले जाएंगे। हाई कोर्ट से शुरू किया और सुप्रीम कोर्ट तक ले जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बहुत सारे ऐसे नजीर हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि इस तरह से आप घर गिराना, इस तरह से जबरन वसूली करना यह असंवैधानिक और गैर कानूनी है। इलाहाबाद शहर में पहली बार जिस तरह से bulldozer राज कायम हुआ है, एक भय व्याप्त हो गया Uttar pradesh में कि अब इस देश में संविधान की जगह संसद की का स्थान थानों ने ले लिया है और संविधान और कानून और कचहरी का स्थान जो है दरोगा और भगवा के तमाम अपराधियों ने ले लिया है। मुझे सबसे ताजुब इस बात का हो रहा है कि एक आदमी क्रिमिनल जुरिस्प्रूडेंस में ये सारी चीजें तय है कि अगर कोई क्राइम करता है तो क्रिमिनल कोर्ट उसको प्रोसिक्यूट करती है, उसको सजा देती है या बहाल करती है। अगर javed mohammad के खिलाफ कोई एफआईआर है तो criminal court will look after it, वो चाहे बरी हो जाए चाहे उन्हें सजा मिल जाए, लेकिन कानून ये नहीं कहता है कि javed mohammad अगर ने कोई अपराध किया है, उनके खिलाफ कोई प्राथमिकी दर्ज है तो उनका घर गिरा दिया जाए। और ऐसा बहुत
आगे का रास्ता क्या है के के राय जी, आगे आप क्या करने जा रहे हैं? आज अदालत में क्या हुआ?
आज अदालत में हम लोगों के लेटर पिटीशन जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस के यहाँ रखा हुआ था, ऑनरेबल चीफ जस्टिस हम लोगों को टेलीफोन करके रजिस्ट्रार ऑफिस में बुलाया गया और कहा गया है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने यह सलाह दिया है या कहा है या कोई लिखित आदेश नहीं मिला हम लोगों को कि इसको रेगुलर पिटीशन के रूप में फाइल करिए। तो यह पिटीशन हम लोग फाइल करने जा रहे हैं एक आध दिन में, रेगुलर पिटीशन जिसमें और ज्यादा फैक्ट्स रहेंगे, जिसमें और ज्यादा समर्थन में नजीरें रहेंगी, कागज रहेंगे और एक रेगुलर बहस के पूरी उम्मीद है हम लोगों को कि लड़ाई हम लोग इलाहाबाद में इसी स्तर पर जीतेंगे और जनता का भरोसा न्यायपालिका पे और जो सिविल सोसाइटी है उस पर कायम करेंगे।
लेकिन घर तो टूट गया और घर जो कि जावेद जी के नाम नहीं था, फातिमा जी के नाम था, जो आप लोगों ने कल चिट्ठी लिखी थी, तो घर तो डिमोलिश हो गया, नेस्तनाबूद हो गया। अब आपको क्या लगता है कि क्या किया जा सकता है, क्या न्याय यानी क्या?
कि पहले तो उनके परिवार को सरकारी स्तर पर रहने की व्यवस्था किया जाए, क्योंकि उनके they are homeless, उनको आवासीय अधिकार दिया जाए। दूसरी चीज ये है कि एडीए को निर्देशित किया जाए कि क्योंकि जो घर गिराया गया वो घर जा-, javed mohammad का नहीं था और गि-, घर गिराने के लिए किसी प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया, तो उस घर को रिकॉन्स्ट्रक्ट किया जाए और उसका मैप सैंक्शन किया जाए। तीसरी चीज हम लोगों ने ये कहा है कि उनकी जो मान मर्यादा भंग हुई, उनकी जो निजता और भंग हुई, उनके जीवन में जिस तरह का हरेसमेंट और एम्बेरसमेंट हुआ, उसके चलते उनको कंपनसेशन दिया जाए। और चौथी हम लोगों ने मांग किया कि पीडीए prayagraj डेवलपमेंट अथॉरिटी के भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई किया जाए, डिपार्टमेंटल और डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाए और फ्यूचर में कोई भी इलाहाबाद में Bulldozer के जरिए इस त्वरित प्रक्रिया में किसी का मकान न गिराया जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया के के राय जी NewsClick से बात करने के लिए, धन्यवाद। यहाँ एक और दिलचस्प बात, ये एक ऐसा छोटा सा पोस्टर है जिसे लेकर मीडिया कल पगला सा गया था। बार बार मीडिया कर्मियों के बीच होड़ लगी हुई थी कि कैसे इस पोस्टर को वो पकड़कर यह साबित करे कि यह घर देशद्रोहियों का है, यह घर बगावतियों का है। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा है, when injustice becomes law, rebellion becomes duty. इस पोस्टर के आधार पर और इसके साथ-साथ मीडिया चीख-चीख कर यह भी कह रहा था कि कई पार्टियों के झंडे मिले हैं, मानो किसी पार्टी का झंडा मिलना देश के खिलाफ साजिश का सबसे बड़ा सबूत मिला हुआ हो। यहां पर इस पोस्टर की बात करना इसलिए जरूरी है क्योंकि ऐसा नहीं कि यह पहली बार मीडिया ने पोस्टर देखा है। हम आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर कि किस तरह से 9 सितंबर 2020 को भाजपा के पूर्व मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस, उनकी पत्नी अमृता फडणवीस ट्वीट करती हैं और यह बताती हैं कि क्यों भाजपा अब बगावत पर उतारू है। लेकिन तब मीडिया को यह पोस्टर भड़काऊ नहीं लगा था, देशद्रोही नहीं लगा था, क्योंकि मामला भाजपा का था, भाजपा के नेता को बचाने, उनके समर्थन में लोगों को जुटाने का था। यहां दोस्तों एक बात और, क्योंकि मीडिया पर ट्रेंड किया स्टैंड विद afreen fatima, लोग अखबार, टीवी चैनल यह भी चलाते रहे, जानिए कौन है मास्टरमाइंड, afreen fatima कौन है। यहां हम आपको बताना चाहते हैं कि afreen fatima एक ऐसी स्टूडेंट हैं जिन्होंने इलाहाबाद से लेकर जेएनयू तक का सफ़र तय किया, पढ़ाई की, नाम कमाया, एक्टिविस्ट हैं और अपने एक्टिविज्म को लेकर उन्हें पूरे समाज को उन पर फक्र है। जेएनयू के तमाम लोगों ने, जेएनयू की प्रेसिडेंट ने और तमाम संगठनों ने खुलकर उनका समर्थन किया। लेकिन जिस समय सिविल सोसाइटी जुट रही थी, वहां पर विपक्ष नदारद था। यह पूरा का पूरा प्रकरण यह भी बता रहा है कि जब नफरती Bulldozer, कॉन्स्टिट्यूशन पर हमला करने वाला Bulldozer जमीन पर उतरता है, तब विपक्ष दुबक कर सोशल मीडिया पर एक्टिव हो जाता है। Uttar pradesh विधानसभा में समाजवादी पार्टी गठबंधन को 125 विधायक मिले हैं, जिसमें से 34 मुसलमान हैं। अब आप देखिए कि ये सब कुछ है, लेकिन कल जब सबसे ज्यादा जरूरत थी इनका जमीन पर उतरना लाजमी था लोकतंत्र को बचाने के लिए, एक बड़ा नेता इलाहाबाद में, prayagraj में उतरा नहीं अपना समर्थन जुटाने के लिए। जबकि हमने देखा है, दिल्ली के जहांगीरपुरी में देखा है कि जब माकपा नेता वृंदा करात पहुंचती हैं, उतरती हैं, Bulldozer के सामने खड़ी होती हैं, तब Bulldozer रुकता है। हमने देखा है shaheen bag में कि जब Bulldozer आता है और अरफा जो कांग्रेस की नेता हैं वह सामने खड़ी होती हैं, लोग जुटते हैं, तब Bulldozer रुकता है। लेकिन गहरा अफसोस कि prayagraj में जमीन दोज कर दिया गया लोकतंत्र पर टिका मकान, लेकिन विपक्ष पूरी तरह से गायब रहा। दोस्तों, जिस समय देश को Bulldozer के हवाले करने पर सरकारें उतारू हैं, उसमें दो अहम खबरें जिन पर चर्चा करना जरूरी है। एक खबर आई है नागालैंड से। नागालैंड में जिस तरह से सेना के 30 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है, वह अपने आप में ऐतिहासिक है। यह मामला था 4 दिसंबर 2021 का। नागालैंड के ओटिंग गांव में 21 पैरा स्पेशल फोर्स ने 6 नागरिकों की गोली मारकर हत्या कर दी थी। हंगामा होने पर यह कहा गया था कि यह मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है। अब नागालैंड पुलिस ने 30 आर्म्ड फोर्सेस पर, जिसमें एक मेजर भी शामिल हैं, उनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है और यह अपने आप में निश्चित तौर पर ऐतिहासिक परिघटना है, क्योंकि इससे यह लगता है कि जब अन्याय होता है उसके खिलाफ आवाज उठाना, तथ्य जुटाना कितना जरूरी है। दूसरी खबर श्रीलंका से। यह खबर भी बहुत अहम है क्योंकि यह इस बात का अंदाजा देती है कि भारत में किस तरह से राजनीतिक संरक्षण में क्रोनी कैपिटलिज्म पनप रहा है। श्रीलंका में वहां बिजली प्राधिकरण के प्रमुख ने संसदीय कमेटी के सामने गवाही में कहा कि श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने उन्हें बताया था कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अडानी ग्रुप को 500 मेगावाट का जो विंड एनर्जी प्रोजेक्ट है वह देना चाहते हैं और इसलिए दबाव बनाया गया। लेकिन यह शख्स, उन्होंने माफी मांगी और कहा कि वह इमोशनल हो गए थे, इसलिए उन्होंने यह सब बातें कही। लेकिन हकीकत यह है कि यह प्रोजेक्ट अडानी को मिला। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे जो इस समय स्केच दिखाई दे रहा है, जो कार्टून दिखाई दे रहा है, वह बता रहा है कि भारत में जो Bulldozer राज है वह किस तरह से इजराइल के Bulldozer राज से मिलता जुलता है। वहाँ वह फिलिस्तीन में एथनिक क्लिनजिंग कर रहे हैं और यहाँ पर देश के मुसलमानों को, अल्पसंख्यकों को निशाने पे लिया जा रहा है, उन्हें धता बताया जा रहा है। और एक अच्छी बात यह कि देश की राजधानी में इस नफ़रती खूंखार Bulldozer राज को चुनौती देते हुए प्रदर्शन हुए और इन प्रदर्शनों में बड़े पैमाने पर देश के नागरिकों ने खुलकर कहा कि वह देश के संविधान को बचाने के लिए सड़कों पर उतरने के लिए तैयार हैं और शायद भारत इसी तरह से बचाया जा सकता है। स्टैंड अप इंडिया। शुक्रिया।